बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिदा इरफान और आप देख रहे हैं IRFAN TV. आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आई हूँ, Garlic Ginger Paste. ये बहुत ही यूनिक और इजी रेसिपी है जो आप इजीली घर में प्रिपेयर कर सकते हैं। जो आप मार्केट से Garlic Ginger Paste लेके आते हैं उसके अंदर बहुत से केमिकल ऐड होते हैं और वो इतना म्यारी भी नहीं होता। तो अगर आप स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो करेंगे तो आपका Garlic Ginger Paste बहुत ही डिलीशियस बनेगा। तो देर किस बात की, चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। जिन जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है वो आप नोट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिंजर 500 ग्राम, इसको अच्छी तरह पील करने के बाद आपने स्मॉल पीसीस में कट कर लेना है। गार्लिक 500 ग्राम, इसको अच्छी तरह आपने पील कर लेना है, छिलके उतार लेने हैं। ऑयल क्वार्टर कप वो हमें चाहिए होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कप ले लें, उसके अंदर आपने गार्लिक 500 ग्राम वो ऐड कर देने हैं। जितनी क्वांटिटी में आप पेस्ट बनाना चाहते हैं उसी क्वांटिटी में आप गार्लिक लें, उसको अच्छी तरह पील करें और उसके बाद आप इसको कप में ऐड कर दें ताकि इसका पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो सके। तो 500 ग्राम गार्लिक आप वो इसके अंदर कप के अंदर ऐड कर दें। ऐड करने के बाद ऑयल क्वार्टर कप वो आप इसके अंदर ऐड कर दें। ऑयल की वजह से ये पेस्ट इतनी जल्दी ख़राब नहीं होगा। अब ऑयल ऐड करने के बाद आप ब्लेंडर के साथ इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें ताकि इसका पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो सके। तो गार्लिक का पेस्ट आपने इजीली प्रिपेयर कर लेना है। ब्लेंडिंग बहुत अच्छे तरीके से करनी है ताकि गार्लिक का कोई भी साबुत दाना इसके अंदर ना रहे और पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो जाए। अब आपने गार्लिक पेस्ट को एक एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर लेना है। तो ये देखिए मैंने इसको एक एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर लिया है। गार्लिक पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो चुका है। तो आपने जितना बनाना है आप गार्लिक पेस्ट एक एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर लें और जब दिल चाहे आप इसे निकालें और यूज़ कर लें। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिंजर 500 ग्राम जो स्मॉल पीसीस में मैंने कट कर ली थी वो आप एक कप में ऐड कर दें ताकि इसका भी पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो सके। तो जितना आप पेस्ट बनाना चाहते हैं उसी क्वांटिटी में आप जिंजर लें, उसको स्मॉल पीसीस में कट करें और कप में ऐड कर दें और इजीली आप इसका पेस्ट प्रिपेयर कर लें। तो ऑयल क्वार्टर कप वो आप इसके अंदर ऐड कर दें। क्योंकि मैं इसके अंदर केमिकल्स ऐड नहीं कर रही तो ऑयल की वजह से ये पेस्ट इतनी जल्दी ख़राब नहीं होगा। ऑयल ऐड करने के बाद आप इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें ताकि इसका पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो सके। तो आपने इसकी ब्लेंडिंग बहुत ही अच्छे तरीके से करनी है ताकि जिंजर पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो सके। जब जिंजर पेस्ट इजीली प्रिपेयर हो जाए तो आपने इसको वही एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर देना है जिसके अंदर मैंने गार्लिक पेस्ट ऐड किया था। हम Garlic Ginger Paste बना रहे हैं तो हमने दोनों को अलहदा-अलहदा पेस्ट में कन्वर्ट करना है, फिर एक एयर टाइट कंटेनर में दोनों को इकट्ठे ऐड कर देना है और फिर इसको इजीली मिक्स कर लेंगे तो हमारा जिंजर गार्लिक पेस्ट प्रिपेयर हो जाएगा। तो जिंजर पेस्ट आप एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर लें।
आपने जितना भी प्रिपेयर किया है वो सारा आप एक एयर टाइट कंटेनर में ऐड कर दें स्पून के साथ। तो ये देखिए बहुत ही इजीली दो मिनट में मैंने इसको रेडी कर लिया है। ऐड करने के बाद आपने इसको स्पून के साथ अच्छी तरह ऊपर नीचे से मिक्स कर लेना है ताकि गार्लिक और जिंजर पेस्ट आपस में इजीली मिक्स हो जाए और ये garlic ginger paste easily prepare हो जाए। तो आपने अच्छी तरह इसकी मिक्सिंग करनी है और इसको अच्छी तरह प्रिपेयर कर लेना है। अब आप इसके ऊपर ऑयल वो ऐड कर दें थोड़ा सा, इससे जो सा हमारा Garlic Ginger Paste है वो ख़राब नहीं होगा और आप टू टू थ्री मंथ के लिए इसको स्टोर कर सकते हैं। तो आप इसको अब एयर टाइट कंटेनर में कवर कर दें और इसको फ्रिज के अंदर रख लें। हमारा Garlic Ginger Paste बिल्कुल रेडी है, कोई केमिकल ऐड नहीं किया और बहुत ही इजी मेथड से मैंने इसे प्रिपेयर कर लिया है। आपने भी इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और मुझे बताना है अपने फीडबैक से कि आपके Garlic Ginger Paste कैसा बना। अब अगर आपने IRFAN TV के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें और बेल आइकॉन के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली अच्छी, मज़ेदार और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी सबसे पहले आपको मिले। तो अगर आपको किसी और रेसिपी की ज़रूरत है तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो Garlic Ginger Paste अब बिल्कुल रेडी है। अब मैं आपको एक दफ़ा इसके ऊपर से कवर उतार के भी दिखा देती हूँ। ये देखें, इसके ऊपर जो मैंने ऑयल ऐड किया था उसकी एक कोटिंग ऊपर आ गई है। इसकी वजह से जिनसे Garlic Ginger Paste है वो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि जो हम मार्केट से Garlic Ginger Paste लेके आते हैं उसके अंदर बहुत से केमिकल ऐड होते हैं जिसकी वजह से वो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। लेकिन आप इसे स्टोर कर सकते हैं और जब आपका दिल चाहे आप इसे निकालें और यूज़ कर लें। अब रिदा इरफान को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।